तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? I hope अच्छे होंगे। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिग मसल का, सॉरी muscleblaze का mass gainer और muscleblaze का weight gainer. ये दोनों में मस्त थोड़े बहुत चेंजेस होते हैं, लेकिन कि वो चेंजेस जानना आप लोग के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है, ठीक है। अगर आप लोग वेट गेन करना चाहते हैं या मसल गेन करना चाहते हैं तो मतलब आप लोगों के मन में बहुत ज़्यादा कन्फ्यूज़न होता है कि मैं क्या प्रोडक्ट, मतलब कौन से प्रोडक्ट लूँ, weight gainer लूँ या फिर mass gainer लूँ। weight gainer सस्ता क्यों है और mass gainer महंगा क्यों है? ये सारे क्वेश्चंस के आंसर आज मैं आप लोग का क्लियर करने वाला हूँ, तो बने रहे वीडियो में। हम लोग बात करते हैं mass gainer के बारे में, ठीक है। तो mass gainer में बेसिक हम लोग को मिल जाता है एक सौ ग्राम का स्कूप मिल जाता है, जिसमें हम लोग को कैलोरी लगभग तीन सौ ग्राम के लगभग मिल जाता है और कार्ब्स कैलोरी बहुत ही अच्छे मिल जाते हैं। तो इसे बेसिक हम लोग यूज करते हैं, जो लोग जिम जा रहे हैं वो लोग के लिए ये बेटर रहेगा, क्योंकि उनको अपना मसल गेन करना रहता है, अपना मास गेन करना रहता है, साथ ही साथ अपना वेट भी बढ़ाना रहता है। तो इसमें हम लोग को वो सारी चीज़ें मिल जाती है जो कि हमारा मसल भी गेन करेगी और वेट भी गेन करेगी। तो कैलोरी और कार्ब्स जो होते हैं हमारे वेट गेन के लिए बहुत ही अच्छा होता है और फैट भी बहुत अच्छा होता है। और एक्स्ट्रा जो है इसमें प्रोटीन हम लोग को ज़्यादा मिलता है, ठीक है, जो कि हमारा मसल गेन करने के लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है, ठीक है। तो सेकंड हम बात करते हैं मास मतलब weight gainer के बारे में। उसमें क्या होता है कि हमारे कार्ब्स का कंटेंट थोड़ा ज़्यादा रहता है, कैलोरी फैट भी थोड़ा ज़्यादा रहता है और प्रोटीन जो होता है वो थोड़ा इसमें कम होता है। तो ये बेसिक बस वेट गेन करने में ही ज़्यादातर काम आता है, ये आपका वेट गेन करने में आपका हेल्प करेगा। तो दोनों का स्कूप सौ सौ ग्राम का होता है। आप लोग अगर घर में रह के अपना वेट गेन करना चाहते हैं तो आप लोग को मैं बोलूँगा कि आप लोग weight gainer यूज कर सकते हैं, आपका वेट वो अच्छा गेन करेगा। दोनों ही बेसिक वेट गेन के लिए ही यूज किया जाता है, बट ये जो होता है mass gainer जो होता है वो मास गेन करने में थोड़ा हेल्प करता है, इसलिए नाम से इसका रखा गया mass gainer और इसका weight gainer, इसका काम होता है वेट को गेन करना, ठीक है। तो मैन गाइस, जो भी सप्लीमेंट हो गया या फिर कुछ भी चीज़ हो गया, आप लोग को अपने डाइट से ही वेट बढ़ता है, ठीक है। सप्लीमेंट जस्ट then push, हल्का सा पुश मिल रहा है बस, और कुछ नहीं, ठीक है। तीन सौ ग्राम कैलोरी से आपका कुछ होने वाला है नहीं, या तीन सौ या फिर कार्ब्स पचास ग्राम कार्ब्स से आपका वेट बढ़ेगा नहीं। आपका फोकस होना चाहिए आपके डाइट के ऊपर, ठीक है। आपका डाइट जितना अच्छा होगा उसका रिजल्ट आपको उतना अच्छा मिलेगा, आपका जो वेट है उतना अच्छा गेन होगा, ठीक है, और आपका मसल मास उतना अच्छा गेन होगा। तो अब हमें इसकी रेट की बात कर लेते हैं। इसकी रेट लगभग ऑनलाइन में आप जाएंगे तो weight gainer आप लोग को मिल जाता है आठ सौ से नौ सौ के अंदर, लेकिन mass gainer हम लोग को नौ सौ से हज़ार बारह सौ तक का रेट पड़ता है। अब रेट में डिफरेंस क्यों है? मैंने बताया कि प्रोटीन का जो कंटेंट है weight gainer में थोड़ा कम होता है और mass gainer में थोड़ा ज़्यादा होता है। तो प्रोटीन एक्चुअली हमारे जो है कि मिल्क से रेडी होता है तो उसका रेट थोड़ा ज़्यादा होता है। तो mass gainer में प्रोटीन को ऐड किया जाता है, एक्स्ट्रा प्रोटीन रहता है उसमें is compare to weight gainer. तो इसीलिए mass gainer का रेट जो होता है थोड़ा सा हाई होता है as compare to mass gainer, मतलब weight gainer. और weight gainer में जो होता है कि उसमें थोड़ा सा हमारा प्रोटीन का कंटेंट कम होता है, इसलिए उसका प्राइस हम लोग को ज़्यादा नहीं पड़ता है। तो आप लोग डिसाइड कर लें कि आप लोग को वेट गेन करना है कि मास गेन करना है। अब आइए इसको यूज, गाइस कंपनियां जो है muscleblaze की कंपनी है वो बोलती है कि कम से कम इसको दो स्कूप या तीन स्कूप यूज करो, एक स्कूप सौ ग्राम का है दोनों का। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा <clears throat> आप लोग अच्छी डाइट लें और साथ में एक स्कूप weight gainer या यूज करना है तो weight gainer कर सकते हैं और mass gainer करना है तो mass gainer कर सकते हैं। दोनों एक स्कूप ही यूज करें, बहुत ही बेटर रहेगा। और साथ में अपना डाइट को अच्छे से लें आप, बहुत ही ज़्यादा आप लोग का हेल्प होगा वेट गेन करने में। अब आती है इसको कौन कौन यूज कर सकता है, ठीक है। ये दोनों आप गर्ल्स हो तो भी यूज कर सकते हैं, बॉयज़ हो तब भी यूज कर सकते हैं। अब आती है एज की बात, तो एज आप अठारह प्लस हो तो आपको इस इसको ईजिली आप लोग इसको यूज कर सकते हो, ठीक है। तो गाइस मैंने ये दोनों का जो डाउट है आप लोगों का क्लियर कर दिया। बहुत लोगों के मन में ये डाउट होता है, ठीक है। तो आप लोगों का भी डाउट अगर ये था तो शायद क्लियर हो गया होगा ये डाउट, और ज़्यादा तो है नहीं, बट ये चीज़ जानना बहुत ज़रूरी है कि weight gainer का काम क्या होता है और mass gainer का काम क्या होता है। तो अगर आपको वेट गेन करना है तो आप लोग mass gainer ला के मतलब थोड़े से एक्स्ट्रा पैसा उसमें वेस्ट नहीं करके इसका क्वांटिटी आप लोग बढ़ा सकते हैं। एक किलो का प्रोडक्ट को आप लोग दो किलो ला सकते हैं। तो इस ये मेरा वीडियो का लाने का मोटिव यही था कि लोगों के मन के कन्फ्यूज़न को दूर करना। अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी होगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और मिलते हैं।